Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट है और आप जानते हैं B.ED VS D.EL.ED से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आ रही है कि विशेष बेंच में जो है इसकी सुनवाई होगी। और अगर आपका डॉक्यूमेंट गलत अपलोड हो गया है तो आप सभी को एक काम करना है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि अगर किसी ने ऐसा किया कि डॉक्यूमेंट्स अभी कुछ गलत है, वेरिफिकेशन के समय में अभी आपने वही चीज़ दिखा दी तो बाद में आपको जो है कड़ी कार्रवाई होने के साथ साथ यहाँ से आपको बाहर भी किया जा सकता है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है, ठीक है। अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सो that आपको ऐसी अपडेट मिलता रहे। देखिए, सबसे पहले जो है गलत जो डॉक्यूमेंट है वो उस पर बात करते हैं, उसके बाद से B.ED एंड D.EL.ED इससे, इसके लिए भी इंफॉर्मेशन निकल कर आ रही है, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। शिक्षक नियुक्ति वेरिफिकेशन के समय गलत डॉक्यूमेंट प्रस्तुत किए गए बड़ी संख्या में, और ऐसा bpsc के चेयरमैन जी ने भी बताया है ट्वीट करके भी, ठीक है, कि जिन लोगों ने ऐसा किया है और वो ये सोच रहे हैं कि हमें पता नहीं चलेगा, तो ऐसे लोगों को छोड़ा नहीं जाएगा। बड़ी संख्या में शिक्षक अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट में अंतर, और कुछ लोग इसमें ऐसे भी हैं जो कि आप भी जानते हैं ना कि एक तो सर्वर की वजह से भी डॉक्यूमेंट गलत अपलोड हो गया और बहुत सारे लोगों को पता नहीं चला और वो उस समय भी नहीं दिखा पाए, तो बिना गलती के भी ऐसा हो रहा है। डॉक्यूमेंट में अंतर होगी कार्रवाई। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि शिक्षक भर्ती में कई अभ्यर्थियों ने डॉक्यूमेंट अपलोड करने में फर्जीवाड़ा किया है। हाँ, कुछ लोग तो किए भी हैं, इसकी जानकारी bpsc के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने दी है। अतुल प्रसाद ने ट्विटर पर कहा है कि शिक्षक भर्ती के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की स्क्रूटनी में पाया गया कि कई अभ्यर्थियों ने गलत प्रमाण पत्र जमा किए थे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कुछ और प्रमाण पत्र प्रस्तुत किए हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड वाले प्रमाण पत्र और वेरिफिकेशन वाले प्रमाण पत्र में अंतर है। मतलब वही चीज़ कि आपने अपलोड कुछ और किया है और वेरिफिकेशन वाला जो है वो कुछ अलग है, ठीक है। इससे पता चलता है कि यह जानबूझकर किया गया था। इससे कई, क्योंकि देखो अगर आपका सच में आप जेन्युइन है और मान लीजिए आपने गलत अपलोड कर दिया है तो वेरिफिकेशन के समय में आप जरूर एफिडेविट या फिर सही डॉक्यूमेंट्स उनको दिखाएंगे और बताएंगे कि देखिए ये इस समय गल, गलत हो गया था बट ये मेरा सही डॉक्यूमेंट है। तो ये आप करिएगा। जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपके साथ, क्योंकि सुधार का मौका देने के बावजूद कई लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि वो कैटेगरी, आरक्षण, निवास, अपना डॉक्यूमेंट्स इसमें गलतियां किए हैं। अगर ऐसा है तो आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, जो सही डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरिफिकेशन के सामने दिखाएं, क्योंकि इन लोगों ने क्या किया है, वेरिफिकेशन के समय दिखाया ही नहीं, इनको लगा कि किसी को पता नहीं चलेगा और ये इस, इसलिए ऐसा लग रहा है कि जानबूझकर किया गया था। इससे कई अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र मिलान नहीं हो रहे हैं, मतलब लगाया कुछ और दिखाया कुछ और, ऐसा हो गया है। और ओएमआर डाउनलोड नहीं होने पर छात्रों का हंगामा, ये आप जानते ही हैं। और एक सुनने में ये भी आ रहा है, आपने कल एक लेटर भी देखा होगा और उस पर सिग्नेचर नहीं है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि स्टैंप नहीं है, ये फेक है। तो ये भी सच्चाई आपके सामने हो जाएगी कि डीआरसी में कराया जाएगा योगदान। आप जानते हैं रिजल्ट आया नहीं है, उसके पहले ज्वाइनिंग के बारे में डेट सामने आ गया है, तो उसकी सच्चाई वो भी आपको एक से दो दिन में पता चल जाएगा, ठीक है।
सोमवार को bpsc गेट पर कई छात्रों ने हंगामा किया। अलग अलग जिलों से आए शिक्षक अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों का ओएमआर सीट डाउनलोड नहीं हो रहा है। कई छात्रों ने कहा कि 10 अक्टूबर तक ओएमआर सीट डाउनलोड करने की अंतिम तिथि है और आवेदन किया गया था, लेकिन अब तक सुधार नहीं हुआ। कई छात्रों के ओएमआर सीट में रोल नंबर आदि अलग अंकित हो गए हैं। ठीक है, सुधार के लिए कई छात्रों ने आवेदन किया है। अभ्यर्थी bpsc अध्यक्ष अतुल प्रसाद से मुलाकात की मांग कर रहे थे, लेकिन प्रशासन ने आकर मामला शांत करा दिया है और कई अभ्यर्थियों से आवेदन जमा भी लिया है। तो ये देखिए, ये एक गलत डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है ना, ये सही समय रहते हुए आपको एफिडेविट बनवा लेना है। वेरिफिकेशन के समय में ये गलती मत करना कि अपलोड कुछ और किया है और दिखा दिया है कुछ और, क्योंकि ये सब कुछ पता चल जाता है। ठीक है, स्क्रूटनी में सब कुछ पता चल जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट्स फेक है कि ओरिजिनल है। ओके, अब BEdvsbtc का आप जानते हैं कि कल जो है इसकी सुनवाई हुई। यहाँ पे इसका पूरी डिटेल्स आ चुकी है, आप देख सकते हो डायरी नंबर है। अब ये डिस्पोज हो चुका है, मैंने कल ही बताया था कि ये मामला जो है डिस्पोज हो चुका है और honourable justice A S Bopanna and justice M M Sundresh, इन्हीं के जो है बेंच में सुनवाई होने वाली थी। आप ये देखिए डिस्पोज हो चुका है, डिसमिस विड्रॉ, विड्रॉ क्योंकि वो विड्रॉ कर लिया गया था, आप जानते ही हैं, because इसको दोबारा से उन्हीं जो जज जिन्होंने सुनवाई, जिन्होंने फैसला दिया ना ग्यारह अगस्त का, उसी बेंच में जाना था, इसी वजह से इसको विड्रॉ कर लिया गया है। इसके बाद से अब आगे का इनका क्या स्टेप है वो देखिए, जितने भी, क्योंकि बीएड और डीएलएड का इस समय इसलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, क्योंकि प्राथमिक का रिजल्ट फंसा हुआ है। और आप देख सकते हो तीन लाख अस्सी हज़ार बीएड अभ्यर्थियों को नहीं मिली राहत, एसएलपी वापस, सुप्रीम कोर्ट में मामला निष्पादित। और यहाँ पर आप जानते ही हैं एक से पांच कक्षा के उनहत्तर उन्यासी हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा ली गई लिखित परीक्षा में शामिल तकरीबन तीन लाख अस्सी हजार बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों को राहत नहीं मिली है। इस मामले इस मामले में राज्य सरकार द्वारा दायर एसएलपी मतलब स्पेशल लीव पिटीशन की सुनवाई सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश एस बोपाना और आप जानते हैं सुंदरेश की खंडपीठ में खंडपीठ ने की है। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार द्वारा एसएलपी वापस ले लिया गया, इससे यह मामला निष्पादित हो गया, डिस्पोज हो गया, क्योंकि उन्होंने वापस ले लिया तो ये डिस्पोज हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा है कि डिस्पोज्ड ऑफ एस विड्रॉ, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बोला था कि हम ये वापस लेते हैं, विड्रॉ करते हैं। अब तेरह अक्टूबर को बीएड अभ्यर्थियों द्वारा दायर मामले की सुनवाई संभावित है। आप जानते हैं कि तेरह अक्टूबर को दोबारा से बीएड अभ्यर्थी द्वारा जो रिट पिटीशन जो दायर किया गया था उसकी भी सुनवाई जो है संभावित है। तो एक बार दोबारा से आपके सामने एक सुनवाई होने वाली है तेरह अक्टूबर, ठीक है, आज दस हो ही गया है। एक से पांचवी कक्षा के शिक्षकों की होने वाली नियुक्ति में बीएड अभ्यर्थियों के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में राज्य सरकार द्वारा स्पेशल लीव पिटीशन दायर की गई थी और उसमें सरकार यह दलील दी गई थी कि न्यायाधीश आने से पहले बिहार में नियोजन प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी, मतलब हमने ऑलरेडी जो है फॉर्म वगैरह अप्लाई करवा लिया था, इसलिए मौका दिया जाना उचित होगा। एसएलपी 25 सितंबर को दायर की गई थी। अब आप जानते हैं विड्रॉ कर लिया गया, डिस्पोज हो गया है, तो अब आगे का इनका क्या कदम है, तो बीएड अभ्यर्थियों के मामले में सरकार फिर जाएगी सुप्रीम कोर्ट। देखिए अब ये दूसरे तरीके से जाएंगे, क्योंकि वो वाला मामला तो डिस्पोज हो गया है जो कल वाली सुनवाई थी। एक से पांच कक्षा के शिक्षकों बहाली में, शिक्षक की बहाली में बीएड अभ्यर्थियों को मामले को लेकर सरकार के फिर से सुप्रीम कोर्ट में जाने की संभावना है। और आधिकारिक जो ऑफिशियली जो कुछ इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है, इसकी माने तो बीएड अभ्यर्थियों के हक में एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगी, ठीक है। सूत्रों के मुताबिक राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट की विशेष बेंच में सुनवाई के लिए जल्द ही आवेदन करेगी। देखिए, विशेष बेंच में सुनवाई होने वाली है और बहुत जल्द आवेदन करने वाली है। मे बी आप जानते हैं वर्किंग डेज में भी हो जाएगा इसका। इस संदर्भ में शिक्षा विभाग के, इस लाइन में देखिए, शिक्षा विभाग के उच्च स्तरीय विमर्श चला, क्योंकि इसके बाद से जो शिक्षा विभाग है वहां पे ये लोग जो इनके बीच में जो है कुछ सजेशंस मांगे गए कि अब इसके आगे क्या हो सकता है। सूत्रों के अनुसार सोमवार की सुनवाई में शिक्षा विभाग ने तकनीकी वजहों से अपनी एसएलपी को वापस लिया। मतलब ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है कि कुछ तकनीकी वजह थी, इसीलिए हम लोग अपना एसएलपी वापस लेते हैं। बट आप भी जानते हो कि दोबारा से उसी बेंच में जा रहा था जस्टिस अनिरुद्ध बोस, और फिर से ये मामला वहीं चला जाता, फिर ये आप भी जानते हो फाइन भी देना पड़ता, न्यूट्रल हो जाता, क्योंकि वो ऑलरेडी अपना फैसला दिए हैं। तो अब ये विशेष बेंच में जाएंगे और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है कि प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति का मामला बिहार सरकार ने कोर्ट से अपनी याचिका वापस ली। और इसी बीच आप कल देख रहे हो एक लेटर भी वायरल हो रहा है जिसमें ज्वाइनिंग की डेट है, अब पता नहीं कितनी सच्चाई है उसमें। बीएड डिग्री धारकों को शीर्ष कोर्ट से फिलहाल राहत नहीं है, क्योंकि सरकारी स्कूलों से पहली से पांचवी कक्षा तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षकों की नियुक्ति के मसले पर बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली। शीर्ष कोर्ट ने सरकार की उस मांग को स्वीकार करने से इनकार कर दिया जिसमें राज्य में चल रहे शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में बीएड डिग्री धारकों को भी प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियुक्त करने की अनुमति देने की मांग थी। इस सरकार ने अपनी याचिका वापस ले ली है। न्यायमूर्ति एस बोपन्ना और जो सुंदरेश की जो पीठ है उनके समक्ष बिहार सरकार की याचिका पर सुनवाई होनी थी। पीठ ने मामले को मुख्य न्यायाधीश जो वो एस बोपन्ना और ये जो सुंदरेश इनकी पीठ ने बोला कि हम ना इस मामले को मुख्य न्यायाधीश के समक्ष भेज दिया ताकि इसे न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस की अगुवाई वाली पीठ के समक्ष सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया जा सके। दोबारा से इन्हीं में तो न्यायमूर्ति बोस ने ग्यारह अगस्त को तो आपने पता ही है कि उन्होंने फैसले में कहा ही था कि बीएड वाले जो है प्राथमिक स्कूल में शिक्षक नियुक्त नहीं किया जा सकते हैं, आर्टिकल इक्कीस का उल्लंघन होगा, इस पर तो कोई बात हुई नहीं। वैसे भी एनसीटी की उस अधिसूचना को रद्द कर दिया था जिसमें राज्यों में प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में बीएड वालों को शामिल करने को कहा गया था, तो इसलिए डिस्पोज हो गया है, वापस हो चुका है। बहुत जल्द इसमें विशेष बेंच में सुनवाई होने वाली है। अब देखिए, एक तेरह अक्टूबर को सुनवाई होगी ही, जो बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा जो है रिट पिटीशन फाइल किया गया था, और एक से दो दिन में बिहार गवर्नमेंट भी विशेष बेंच में सुनवाई के लिए आवेदन कर देगी, उसका भी डेट आ जाएगा। तो जो भी अपडेट होगा मेरे चैनल से आपको मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। और जो कल इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है कि रिजल्ट डेट नहीं है, ज्वाइनिंग डेट है, उसकी भी जो है पुष्टि बहुत जल्द हो जाएगी, ठीक है, मैं आपको बता दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.